Hello friends, welcome back to study with Tiwari channel. तो कैसे हो आप सब? तो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्रिया प्रकरण को पढ़ेंगे। तो पहले मैंने आपको क्रिया प्रकरण पढ़ा दिया है कि क्रिया होती क्या है, उसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, उसके प्रकार कौन कौन से हैं। एक टेबल के माध्यम से मैंने आपको पढ़ाया था। यदि आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है तो स्टडी विद तिवारी चैनल पर जाकर के पहले उन वीडियो को आप देख करके अपने नोट्स रेडी कर लें, उसके बाद इस क्लास को अटेंड कर रहे हैं। तो हम इसमें स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को। तो इसमें है प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के प्रकार। तो आपको सिंपल याद रखना है, मैंने आपको पहले कराया था कर्म के आधार पर क्रिया के प्रकार दो होते हैं, सकर्मक और अकर्मक। प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के आठ प्रकार होते हैं बच्चों। कितने होते हैं? आठ। तो इसमें मैंने एक एक पॉइंट करके लिखा है, तो इनको आप ऐसे ही अपनी कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं। तो इसमें पहला जो प्रकार है बच्चों वो है सामान्य क्रिया। दूसरा जो प्रकार है वो है संयुक्त क्रिया। तीसरा प्रकार है पूर्वकालिक क्रिया। कौन सी क्रिया बच्चों? पूर्वकालिक। चौथा है वो है प्रेरणार्थक क्रिया, प्रेरणा प्लस अर्थक, दीर्घ संधि हो गई इसमें। अगली है नाम धातु क्रिया। कौन सी बच्चों? नाम धातु क्रिया। छठी है कृदंत क्रिया। कौन सी क्रिया बच्चों? कृदंत क्रिया। और एक होती है तद्धित और कृद, कृदंत और तद्धित प्रत्यय आपने पढ़े होंगे तो उसी में से लिया गया है। अगली होती है सजातीय क्रिया, जो एक ही जाति की हो। और लास्ट होती है सहायक क्रिया। तो बच्चों ये सिंपल है, आपको याद क्या रखना है बस कि क्वेश्चन आता है प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के प्रकार होते हैं, तो आठ सात छः पाँच ऐसे आएगा। तो इसमें आपको सिंपल है, आप पहचान सकते हैं। तो कितने प्रकार होते हैं बच्चों? आठ प्रकार। इनमें से कोई भी आए, यदि ऐसे भी पूछ सकता है, इनमें से आपके लिए तीन ऑप्शन प्रयोग और रचना के दे दिए और एक ऑप्शन दे दिया कर्म के आधार पर प्रकार। तो आपसे इसमें से छांट सक, छांटवा सकता है कि इनमें से भिन्न क्रिया कौन सी है। यदि आपने अच्छे से पढ़ा है तो आप इसको आसानी से कर सकते हो। तो एक बार मैं आपको पुनः इनको समझा देती हूँ कौन कौन से प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के प्रकार हैं। तो कितने हैं बच्चों? आठ प्रकार। पहला होता है सामान्य क्रिया, दूसरी होती है संयुक्त क्रिया, तीसरी होती है पूर्वकालिक क्रिया, चौथी होती है प्रेरणार्थक क्रिया, पांचवी होती है बच्चों नाम धातु क्रिया।
तो आपको पता होगा नाम धातु किससे बनती है? संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण से जिन क्रियाओं का निर्माण होता है वो होती है नाम धातु क्रिया। कृदंत क्रिया, जिन क्रियाओं का निर्माण धातुओं से होता है उन्हें हम कृदंत क्रिया कहते हैं। सजातीय क्रिया, वे क्रियाएँ जो एक ही जाति की हों, जैसे कि मैं आपको बता सकती हूँ, जैसे पढ़ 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 क्या है, ये क्रिया पढ़ना क्रिया है, तो इससे बन सकता है पढ़ाई और पढ़ी, पढ़ाई पढ़ी। तो आप देख सकते हैं इसमें पढ़ाई और पढ़ी, तो पढ़ाई में भी पढ़ है और पढ़ी में भी पढ़ है, मतलब पढ़ना क्रिया तो एक ही हो गई सजातीय क्रिया। और लास्ट है इसमें सहायक क्रिया, जो मुख्य क्रिया के साथ आती है वो होती है सहायक क्रिया। तो ये सिंपल था। आई होप आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के कितने प्रकार हैं। तो प्रयोग रचना के आधार पर क्रिया के आठ प्रकार हैं। तो इसमें हम आठ जो क्रिया मैंने आपको नोट कराई है, इनको मैं आपको डेफिनेशन विद एग्जाम्पल कराऊँगी, परिभाषा के साथ उदाहरण दे करके। तो बच्चों इसमें हम देखते हैं सामान्य क्रिया क्या होती है। तो डेफिनेशन क्या है इसकी, जब किसी वाक्य में प्रयुक्त क्रिया सामान्य स्थिति का बोध कराए, तो आपको वर्ड से ही पता चल रहा है किस स्थिति का बोध होगा। तो सामान्य क्रिया, आप वाक्य को पकड़ो, सॉरी शब्द को पकड़ो, उसी से आप डेफिनेशन बना सकते हो बच्चों कि जब किसी वाक्य में प्रयुक्त क्रिया सामान्य स्थिति का बोध कराए, सामान्य क्रिया कहलाती है। जैसे कुत्ता भौंका, तो सामान्य स्थिति है, भौंकना क्रिया है। अगला है बच्चा रोया, रोना क्रिया है, तो बच्चा रोया भूतकाल में। मोहन हंसा, तो हंसना भी एक क्रिया है, ये भी सही है। अगली है इसमें मोहन सॉरी सोहन खेला, खेलना भी क्रिया है। विजय आया, आना भी क्रिया है। राकेश गया, तो गया भी क्या है, क्रिया है। तो ये इसके एग्जाम्पल थे जो आपको समझ आए होंगे। अगली नेक्स्ट क्रिया देखते हैं हम इसमें, सामान्य क्रिया तो हो गई इसमें। तो बच्चों संयुक्त क्रिया क्या होती है, तो बच्चों आप वर्ड से इसका अर्थ निकाल सकते हो। संयुक्त, संयुक्त मतलब मिला हुई चीज, मिली हुई वस्तु, मिली हुई, मिली हुई क्रिया, दो, दो या दो से अधिक क्रियाओं से मिलकर जो क्रिया का निर्माण होगा वो क्या होगी, संयुक्त क्रिया। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं बच्चों। जब दो या दो से अधिक भिन्नार्थक क्रियाएँ मिलकर नवीन क्रिया का निर्माण करती हैं, संयुक्त क्रिया कहलाती है। जब दो या दो से अधिक क्रियाएँ मिलकर नवीन क्रिया का निर्माण करती हैं तो वो क्या कहलाती हैं बच्चों? संयुक्त क्रिया। जैसे बच्चा माँ से रूठ कर चला गया, तो देखो इसमें मैंने अंडरलाइन भी किया है, रेखांकित, रूठ कर, चला और गया, तीन क्रियाएँ हैं और कैसी हैं? अलग अलग हैं और लेकिन वे भिन्नार्थक हैं, भिन्न भिन्न नवीन क्रिया का निर्माण कर रही हैं, तो ये किसमें जाएँगी बच्चों? संयुक्त क्रिया में। उसे जाने दो, जाना और देना, तो ये दोनों हो गई। सीमा ने खाना पका लिया होगा, पकाना और लिया, दो क्रियाएँ हो गई इसमें। अगला है इसमें मैं और पढ़ना चाहता हूँ, पढ़ना चाहता हूँ, तो तीन क्रियाएँ हो गई इसमें। तो जब दो या दो से अधिक भिन्नार्थक क्रियाएँ मिलकर नवीन क्रिया का निर्माण करती हैं, कोई नई क्रिया का निर्माण करती हैं, तो वो किसमें जाएगी बच्चों? संयुक्त क्रिया में। मैंने जो आपके लिए एग्जाम्पल लिखे हैं बच्चों, इसमें से सीधा उठकर आ जाएगा और इसमें पूछ लेगा आपको ऑप्शन देके निम्नलिखित में से कौन सी संयुक्त क्रिया का उदाहरण है, तो सिंपल आप बता सकते हो, जहाँ पर दो से अधिक होंगी वो होगी संयुक्त क्रिया। तो बच्चों पूर्वकालिक क्रिया क्या है? तो बच्चों आप शब्द से सोचो, पूर्वकालिक, पूर्व में जो क्रिया प्रयुक्त होगी, पूर्व में जो क्रिया संपन्न होगी, वही क्या होगी? पूर्वकालिक क्रिया। तो इसकी डेफिनेशन देखते हैं, परिभाषा क्या होगी। जब किसी वाक्य में दो भिन्नार्थक क्रियाएँ, भिन्न भिन्न अर्थ वाली, भिन्न प्लस अर्थक, भिन्न अर्थ वाली क्रियाएँ प्रयुक्त हों और दोनों ही कार्य के होने का बोध कराएँ। जब किसी वाक्य में दो भिन्नार्थक क्रियाएँ प्रयुक्त हों और दोनों ही कार्य के होने का बोध कराएँ, उनमें से जो क्रिया पहले संपन्न होती है पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। आई बात समझ में आपको बच्चों कि जो क्रिया पहले संपन्न होगी, जो क्रिया पहले समाप्त होगी, वो ही क्रिया क्या होगी बच्चों? पूर्वकालिक क्रिया होगी। तो वाक्य में आपको दो क्रियाएँ मिलेंगी जिनमें से एक क्रिया समाप्त होगी और दूसरी क्रिया प्रारंभ होगी। जैसे बच्चा दूध पीकर सो गया, तो इसमें आपको पहचान का एक चिन्ह मिलेगा। मैंने नीचे विशेष करके लिखा है, पूर्वकालिक क्रिया की पहचान के लिए वाक्य में प्रयुक्त क्रिया के साथ कर या करके जुड़ा रहता है। तो आपको वाक्य में यदि पूर्वकालिक क्रिया की पहचान करनी हो तो उसमें आए हुए शब्द में कर या करके जुड़ा होगा, जिससे आप पूर्वकालिक क्रिया को आसानी से पहचान सकते हो। जैसे बच्चा दूध पीकर सो गया, तो इसमें आपको दिख रहा होगा, मैंने रेखांकित भी किया है इसमें पीकर कर। तो बच्चे ने पहला क्या, पहला कार्य क्या किया बच्चों, पहला काम क्या किया, पहली क्रिया क्या की, दूध को पीना। उसके बाद वो सो गया। तो पहले दूध पीना और फिर दूसरी क्रिया का प्रारंभ होना। तो आपसे इसमें पूछा जाए कि इस वाक्य में किस शब्द में पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग हुआ है, तो किसमें हुआ है बच्चों, पीकर शब्द में। अगला है रमेश नहाकर चला गया, तो आप इसमें देख सकते हैं आपके लिए संकेत कर रहा है नहाकर, कर या करके जुड़ा होगा शब्द के पीछे। तो नहाकर जो वर्ड आया है तो ये किसका है, पूर्वकालिक क्रिया का। तो नहाना पहली क्रिया और चला गया बाद में। अगला है विजय खाना खाकर पढ़ता है, पहले खाना खाया फिर पढ़ता है, तो खाकर इसमें पूर्वकालिक क्रिया होगी। वह हंसकर चली गई, हंस कर, तो ये भी क्या होगी, पूर्वकालिक क्रिया। तो फ्रेंड्स इसमें देखते हैं बच्चों प्रेरणार्थक क्रिया, प्रेरणा प्लस अर्थक, जो आपको वाक्य से ही सॉरी शब्द से पता चल रहा है, जो प्रेरणा देगी, जो प्रेरित करेगी, वही क्या होगी, प्रेरणार्थक क्रिया। जब किसी वाक्य में कर्ता स्वयं कार्य ना करके किसी और को कार्य करने के लिए प्रेरित करता है, प्रेरणा देता है, तो वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया होती है। तो आया आपको समझ कि जब किसी वाक्य में कर्ता स्वयं सेल्फ कार्य नहीं करेगा, इसमें बच्चों सेल्फ वर्क नहीं करेगा, इसमें कर्ता किसी अन्य के द्वारा कार्य को कराएगा, स्वयं नहीं करेगा। और स्वयं नहीं कर करके किसी दूसरे के द्वारा या अन्य के द्वारा जो काम किया जाएगा वही क्या होगी, प्रेरणार्थक क्रिया। जैसे सीमा रीमा से खाना पकवाती है, तो सीमा किस स्वयं तो कार्य कर नहीं रही, इसमें किससे कार्य करवा रही है, रीमा से। किससे बच्चों, रीमा से। तो रीमा से खाना पकवाती है, तो जो दूसरे के लिए वो प्रेरणा, अब उसे समझा तो रही होगी कि कैसे कैसे कार्य करना है हमें, लेकिन कर कौन रही है, रीमा। सोहन मोहन से पत्र लिखवाता है, तो सोहन मोहन से स्वयं तो लिख नहीं रहा, सेल्फ करता कार्य नहीं कर रहा, किसी अन्य से करवा रहा है, किसी मोहन नाम के व्यक्ति से करवा रहा है। तो इसमें देखो मैं आपके लिए एक हिंट देती हूँ कि आप इसे पहचान कैसे सकते हो। तो इसके लास्ट में आपको मिलेगा वाती, वाता, ऐसे शब्द मिलेंगे, जैसे लिखवाता, पकवाता, करवाता, धुलवाती, मिलवाता, ऐसे शब्द मिलेंगे। राजा मंत्री से शिकार करवाता है, हरीश दर्जी से कपड़े सिलवाता है, अगला है इसमें सास बहू से कपड़े धुलवाती है। सास किससे? बहू से। तो बच्चों इसमें जो बहू वर्ड लिखा है बिल्कुल शुद्ध है, क्योंकि हमेशा ध्यान रखो बहू शब्द हुआ, पत्नी शब्द हुआ, बेटी शब्द हुआ, औरत शब्द हुआ, इसमें सब बड़े आते हैं, छोटी ई नहीं आती, सब बड़े आएँगे इसमें, जैसे बड़ा हुआ आया, बड़ी ई आई, पत्नी में बड़ी ई आई, ऐसे। तो बच्चों आई होप आपको ये अच्छे से समझ आया होगा। प्रयोग एवं रचना के आधार पर क्रिया के प्रकार बताए, फिर मैंने इनकी परिभाषा और उदाहरण बताए हैं आपको। नेक्स्ट क्लास में हम और पढ़ेंगे इसकी बची हुई जो क्रियाएँ हैं उनके बारे में। जो और क्रियाएँ रह गई हैं उनको भी मैं आपको उसी प्रकार से पढ़ाऊंगी, परिभाषा के परिभाषा देते हुए उदाहरण सहित। तो बच्चों आप क्लास को लास्ट तक देखा करें। तो अब से मेरी वीडियो रोज़ आया करेगी, इसलिए आप ऐसा ना सोचें कि अब क्लास नहीं होगी, अब क्लास कंटिन्यू होगी। अब मेरी तबीयत बिल्कुल सही है, अब मैं आपकी क्लास कंटिन्यू रखूँगी, तो आप क्लास से जुड़े रहें, लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब कर लें। यदि आप न्यू सब्सक्राइबर हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्लास से जुड़ने के लिए thank you so much guys and take care all of you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye, take care all of you.